Hello everyone, welcome to next vlog. मैं हूं Jojo Wheelie और आप लोगों के लिए लेकर आए एक और नया व्लॉग। सो, बहुत सारे vlogs scorpio n पर हैं, बहुत सारे स्कॉर्पियो के अलावा XUV सेवन डबल ओ की तो पूरी की पूरी हमने पोस्टमार्टम कर दिया पूरी सीरीज का। सो, मेरे को बहुत सारे लोग कहते जा रहे हैं कि करके कि गाइस जैसे आपने सेवन डबल ओ पे vlogs बनाए थे, स्कॉर्पियो पे हमको एक एक व्लॉग चाहिए ताकि जिस दिन हमारे हाथ में गाड़ी हो ना उस दिन हमें किसी से पूछना ना पड़े कि ये काम कैसे करे, ये काम कैसे करे। तो I was like चलो let's do this. But same time पे मेरी भी एक रिक्वेस्ट है, 98.5% वो लोग हैं जो मेरा चैनल देखते तो हैं मगर चैनल सब्सक्राइब नहीं करते। सो, भाई साहब चैनल सब्सक्राइब करने का कोई पैसा नहीं लगता। मैं आपको इन्फॉर्मेशन बना के दे रहा हूं जिससे मैं मोटिवेट हो रहा हूं, वो है सब्सक्राइबर। सो, जैसे जैसे सब्सक्राइबर बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे हमारा काम अच्छा होता जाएगा। पीछे मेरे फ्रेंड गए। <laughs> सो इंपॉर्टेंट क्या है, आप चैनल को सब्सक्राइब करें, ये this is very important for me. So आइए व्लॉग को शुरू करते हैं। आज वाला टॉपिक है नेविगेशन। सो पहला एम महिंद्रा के अंदर जो है मैप my india करके ब्रांड है जिसका नेविगेशन सिस्टम अपलोड होता है। ये ऑनलाइन ऑफलाइन हर तरीके से काम कर रहा होता है। दूसरा हो गया हमारा नॉर्मल वाला मैप। तो आज हम बात करने वाले मैप my india जो कि महिंद्रा का नेविगेशन नेविगेशन है, नेविगेशन नहीं नेविगेशन <laughs> सो नेविगेशन है, उसके बारे में जानते हैं किस तरीके से काम करता है और किस तरीके से आपकी प्रॉब्लम सॉर्टेड आउट कर सकता है। तो आइए व्लॉग को शुरू करते हैं। इस वक्त मैं बैठा हूं mahindra scorpio n के अंदर जिसका नेविगेशन कुछ यहाँ पर है। तो आप क्या करते हैं, नेविगेशन जहाँ लिखा हुआ उसको टैप करते हैं। सो ये हमारा नेविगेशन खुल गया। I hope आपको अच्छी तरह दिख पा रहा हो। तो नेविगेशन में पहला काम, मैं स्क्रीन को वाइड कर सकता हूँ, ठीक है, और मैं कहीं का भी कुछ भी देख सकता हूँ। ये है बहुत अच्छी चीज़। सो पहला रेजोल्यूशन बहुत अच्छा है। अगर मैं बात करूं तो प्रॉपरली दिखने वाला नेविगेशन है ये वाला, कहते हैं ना प्रॉपर स्क्रीन। दूसरी चीज़ बैक आ जाता है, इसको टैप करा, इस वाले को टैप करा तो जहां पर मैं इस वक्त हूं वहां पर आ गया, देख रहे हो। तो इस वक्त मैं वैशाली नगर में जो आउटलेट है महिंद्रा का वहां पर आया हुआ हूँ। अब दूसरी चीज क्या है, कोने पर जो जीपीएस लिखा हुआ है, इस जीपीएस पे जब आप टैप करेंगे तो ये आपको यहाँ से कन्वर्ट करके, सॉरी मैं वापस आ जाता हूँ बैक, मैंने क्या एक बटन दबा दिया जिसकी वजह से मैं बाहर आ गया। सो, जब मैं मैप में जाता हूँ तो ये हमारा कंपास है। सो, कंपास के अंदर आप देखो नॉर्थ ईस्ट सारी की सारी चीज़ें लिखी हुई है कि इस वक्त मैं किस पोजीशन पे बैठा हूँ। यहाँ पर जीपीएस डेटा आपका आ रहा होता है जिसमें लैटिट्यूड, लॉन्जिट्यूड, एक्यूरेसी सारी की सारी चीज़ें आती है। मैं वापस इस पे बाहर आ गया। उसके बाद में जब आप इस तरफ आते हो तो आप क्या चीज़ नोटिस करोगे कि आप एक तो ये वाला जो डॉट है ना, ये ये वाला, इससे आप नॉर्थ की तरफ भी कर सकते हो और इसको रैंडम कर सकते हो, ठीक है।
उसके अलावा इसको आप है ना घुमा सकते नहीं हो, घुमा नहीं सकते। अब यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन है। पहला डेस्टिनेशन, आप डेस्टिनेशन में जब जाते हो तो ये आपके पास पहला तो आप यहाँ सर्च कर सकते हो जो भी आप डेस्टिनेशन जानना चाहते हो। दूसरा, आपको बाकी क्या चीज़ें जाननी है, जैसे सपोज करो पंप, तो अगर आप पेट्रोल पंप इसमें डाल दोगे तो ये आपको पेट्रोल पंप बता देगा। यहाँ से मैं बैक आ गया, यहाँ से अगर मैं एटीएम डाल देता हूँ या बैंक डाल देता हूँ तो ये बैंक दिखा रहा होता है। तो गाइस ये बहुत अच्छी चीज़ है आपको डायरेक्ट नेविगेट करने के लिए, आपको जहाँ पर भी जाना है आप डायरेक्ट नेविगेट कर सकते हो। उसी तरीके से नियर बाय में आप देख सकते हो बाकी चीज़ों को कि आपको कहाँ जाना है, आप यहाँ से भी नेविगेट कर सकते हो। और यहाँ से जो होटल्स हैं वो दिखा रहा होता है, जैसे दिख रहा हो पिट स्टॉप, तो पिट स्टॉप ये मेरे फ्रेंड है उन्हीं की है। सो पिट स्टॉप आप जा सकते हो। उसी तरीके से आप रेस्टोरेंट, फ्यूल स्टेशन, आपको जो भी डालना है वो आप सारी की सारी जगह इसके अंदर मतलब होता है ना, कुछ भी इंफॉर्मेशन डाल सकते हो। इंपॉर्टेंट क्या है वो मैं बता दूं। फॉर एग्जाम्पल वर्क 360 मेरे घर का एड्रेस है, वर्क 360 इस वाले मैप में नहीं दिखाएगा, पर अगर आपको एयरपोर्ट के बारे में जानना हो तो एयरपोर्ट के बारे में आपको डायरेक्ट अगर आप इसमें जयपुर एयरपोर्ट डालोगे ना तो ये आपको जयपुर एयरपोर्ट ड्रॉप कर देगा। तो अगर आप डेस्टिनेशन में जाते हो तो आपको कुछ भी पता कर सकते हो आप। महिंद्रा का अगर आपको सर्विस सेंटर देखना है, शोरूम देखना है तो कहाँ पर है, आपने जो पहले रूट्स ट्राई करे उनकी इन्फॉर्मेशन, इसमें आप माय प्लेसेस के अंदर जैसे क्या होता है एड्रीनॉक्स के थ्रू भी इसमें डेटा डलता है, तो आप उसके थ्रू भी अगर आपको कोई डेटा डालना है या एड्रीनॉक्स के थ्रू नेविगेट होना है तो आप वो भी कर सकते हो। दूसरी चीज सेटिंग, तो सेटिंग में पहली चीज आई कि optimise routes based on live traffic, तो आप लाइव ट्रैफिक के हिसाब से भी इसको सेट कर सकते हो ऑनलाइन, क्योंकि इसके अंदर नेट चल रहा है ना उस हिसाब से। दूसरा, आप क्या-क्या चीजें अवॉइड करना चाहते हो, आप हाईवे अवॉइड करना चाहते हो, फेरीज अवॉइड करना चाहते हो, टोल रोड अवॉइड करना चाहते हो, वो भी इसमें डाल सकते हो। सेम टाइम ये आपसे पूछेगा कि आपकी बिजनेस ट्रिप है या पर्सनल ट्रिप है, आप उसको भी चेंज कर सकते हो। ड्राइवर असिस्टेंस किस तरीके का आपको चाहिए, फॉर एग्जाम्पल आपको स्पीड शो हो या ना हो, सेफ्टी कैमरा कहाँ पर है, ट्रैफिक सिग्नल दिखाए, ये सारी की सारी चीज़ें भी आपसे पूछ रहा होगा। जो मैप डिस्प्ले करे automatic करे, डे मोड में करे, नाइट मोड में करे, जो आपको वॉइस सुननी है, मेरी आवाज़ आपको पसंद नहीं है तो आप कोई लड़की की आवाज़ भी सुन सकते हो। देखा ये कितना अच्छा ऑप्शन है। उसी तरीके से आप यहाँ से लैंग्वेज भी सेलेक्ट कर सकते हो, पर आपके पास इस वक्त इसमें लैंग्वेज का ऑप्शन सिर्फ इंग्लिश यूके है। नीचे की तरफ डेटा, आप कहाँ पर रहते हो उस हिसाब से आप इसमें और डेटा जो एमबी में है इसको भी आप डाउनलोड कर सकते हो कि आप बिहार, आसाम कहाँ का डेटा देखना चाहते हो। लास्ट में रीसेट आया, अगर आपको वापस स्टॉक पे आना है और अबाउट में जाकर आप चेक कर सकते हो कि इस वक्त वर्जन और वेरिएंट कौन सा है।
सो, ये मैप बहुत अच्छी चीज़ है। मेरे एक फ्रेंड है, उन्होंने कई साल 2012 से वो मैप my India काम में ले रहे हैं एंड he is saying ये बहुत एक्यूरेट है, बहुत एफिशिएंट है। मतलब होता है ना कि आप तरीके से उस चीज़ को काम में ले सकते हो और आप कहीं अटकते नहीं हो। This is his thing. So I hope ये जो मैप है ये आपको समझ में आया हो। अगर समझ में आया तो क्या करना है, चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ऐसा ही प्यार बरसाते रहें और खूब सारे व्लॉग देखते रहें। तब तक स्टे हैप्पी, स्टे हेल्दी, अपना ख्याल रखिएगा। मिलते हैं अगले व्लॉग के साथ। एक हाँ, एक और इम्पोर्टेंट, हमारे एक दोस्त है गगन चौधरी, बहुत अच्छे बड़े यूट्यूबर हैं। उन्होंने कहा था कि आप जब भी कोई इन्फॉर्मेशन या गाड़ी लेते हो ना, वहां पर ना आप मेंशन करा करो कि आपने किस यूट्यूबर के वीडियो को देखा, किस वीडियो को देख के आप इन्फ्लुएंस हुए। एटलीस्ट ब्रांड को पता तो होना चाहिए ना कि हम जो काम कर रहे हैं उसका कितना इफेक्ट, इम्पैक्ट है उस चीज़ के ऊपर। तो ठीक है, I hope आप मेरी बात समझ रहे होंगे। थोड़ा सा एफर्ट करें, हो सकता है दुनिया में कुछ चीज़ें चेंज हो जाए और अच्छी हो जाए। तो ठीक है, मिलते हैं अगले व्लॉग के साथ में।